लोग सभाचुनाव 2019 राखी सावंत ने कहा वो लोग मुझे छे महीने तक प्रतिमाः पचातर लाक रोपए टीवी की ड्रामा कुईन राखी सावंत को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है राखी राजनीती में शामिल होने जा रही है हाल ही में एक मीडिया वेब पोर्टल द्वारा ये दावा किया गया गया कि बॉलेवुड में मौझूद दिगज स्टार्स पैसों के लिए इस बार लोग सभाचुनाव 2019 में किसी भी राजनीतिक पार्टी के लिए ऑनलाइन प्रचार करने के लिए तयार है वही उस पोर्टल द्वारा लगाए गए आरोपों पर किसी भी बॉलेवुड स्टार का रियेक्शन तो नहीं आया लेकिन राखी सावंत ने इस मामले में बयान दे दिया है और वे इस मामले में अपनी चुपी तोड़ती हुई नजर आ रही है राखी सावंत ने इंस्टाग्राम पर वीडियो शेयर करते हुए कहा कि मेरे पास कुछ लोग आए जुन्होंने मुझसे कहा कि हम डॉकिमेंटरी बना रहे हैं जिसके लिए हम चाहते हैं कि आप उसमें एक्ट करें उन सभी लोगों ने अच्छे पैसों की पेशकश की हम आर्टिस्ट हैं और दुनिया का कौन ऐसा आर्टिस्ट होगा जो पैसों के लिए ऐसा काम नहीं करेगा वो लोग मुझे 6 महीने तक प्रतिमा 35 रुपे देने की बात कर रहे थे जिसको सुनकर मैं हैरान थी लेकिन मुझे पैसों की जरूरत थी तो उस वक्त मैंने वहीं किया जैसा उन्होंने कहा मुझे नहीं पता था कि वो मुझे धोखाद दे रहे हैं इसके बाद राखी ने मीडिया को लेकर कहा कि वेक चुनाव में पैसों के लिए प्रचार नहीं करती हैं उनके लिए पैसे इंपोर्टिंट नहीं है